दोस्तों R B S C question paper 2016 class 10 maths का क्वेश्चन नंबर वन एट का सोल्यूशन देख रहे हैं। ये आपका समांतर छड़ चैप्टर में से आया हुआ क्वेश्चन है। इसमें देखिए आपको उस A.P. के प्रथम सोलह पदों का योग ज्ञात कीजिए, जिसका पांचवा पद और नौवां पद क्रमशः आपको गिवन है। तो यहाँ पे पहली लाइन दोस्तों आपको लिखनी होती है कि दिया है, क्या दिया है आपको, पांचवा पद दिया है। पांचवें पद को क्या लिखते हैं, ए फाइव से लिखते हैं, कितना, छब्बीस दिया है। उसके बाद कौन सा नौवां पद दिया है, ए नाइन, कितना, बयालीस। आपको क्या ज्ञात करना है, प्रथम पंद्रह पदों का योग ज्ञात करना है। तब आपके पास यहाँ पे कौन सी दो चीज़ें नहीं है, एक तो ए नहीं है और दूसरा आपके पास डी नहीं है। यदि ए डी आपके पास मिल जाए तो यहाँ पे एन का वैल्यू पड़ा है, आप क्या ज्ञात कर लेंगे, एस एन फॉर्मूले से अपना योग ज्ञात कर लेंगे। तो अब हम लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one D होता है, तो इसीलिए ए फाइव बराबर क्या आ गया, ए प्लस फोर डी। देखो यहाँ पे एन के जगह फाइव है तो फाइव माइनस वन कितना, फोर आ गया, is equal to twenty six. और ए नाइन बराबर कितना आ गया, ए प्लस एट डी आ गया, बराबर कितना, फोर्टी टू। इसको इक्वेशन वन दे दो, इसको इक्वेशन टू दे दो। इक्वेशन टू माइनस वन करते हैं तो देखो ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे eight D minus four D बराबर forty two minus twenty six आ गया, यानी four D is equals to यहाँ पे आपका सिक्स आ गया, यहाँ पे कितना वन आ गया। देखिए यहाँ पे डी बराबर कितना आ गया, फोर, देखो मल्टीप्लाई में है तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, यानी फोर कितना, फोर टाइम डिवाइड हो गया, तो डी बराबर आपका कितना आ गया, फोर। तो अब हम इसका मान किस में रखेंगे, अपने समीकरण एक में रखेंगे। तो समीकरण एक में हमने डी का मान रखा, देखो बराबर कितना है आपका ट्वेंटी सिक्स है, तो ए बराबर कितना आ गया ट्वेंटी सिक्स। ये इस तरफ प्लस का, इसको दूसरी ओर लेकर आएंगे तो किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। ये आपको पता होगा, जो संख्या इस तरफ प्लस की होती है दूसरी साइड ले जाने पे माइनस की हो जाती है। तो यहाँ पे कितना आ गया दोस्तों आपके पास, ये टेन आ गया। अब आपको क्या ज्ञात करना है, एस एन ज्ञात करना है। क्योंकि एन पदों का योग एस एन बराबर कितना होता है, एन बाई टू। ये इसका दोस्तों क्या है, प्रथम पद है, और ये इसका क्या है, सार्वंतर।
A plus N minus one D होता है, sorry two A plus N minus one D होता है। तो एन बराबर पंद्रह लेने पर, अर्थात पंद्रह पदों का योग, पंद्रह पदों का योग। A P के A.P. के, ओके ऐसे लिखेंगे सही रहेगा। A.P. के एन पदों का योग, A.P. के पंद्रह पदों का योग। एस पंद्रह कितना हो जाएगा दोस्तों, देखो एन के जगह हमें कितना रखना है, पंद्रह रखना है। और ए के जगह देखो हम अपना वैल्यू रखते हैं कितना, टेन, और एन के जगह पंद्रह, डी के जगह आपका कितना फोर वैल्यू निकल कर आया है। ओके, अब हमें इसका कैलकुलेशन करना है। देखो इसको हम अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपका, या देखो वन बाई टू के एक बार अंदर मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह को बाहर रहने दो, ये आपका टू, ये टू कैंसिल हो जाएगा, कितना आ गया टेन। यहाँ पे ये टू से कितना टाइम कैंसिल होगा आपका टू टाइम। यहाँ पे पंद्रह माइनस वन कितना आ गया दोस्तों आपका चौदह आ गया। और चौदह को देखिए इससे मल्टीप्लाई करते हैं दो से तो कितना आता है अट्ठाईस प्लस दस कितना थर्टी एट आ गया। ओके, थर्टी एट को देखिए हमें यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करना है तो इसको हम कुछ ऐसा लिख के मल्टीप्लाई कर सकते हैं आसानी से। तो ये कितना आ गया, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ पंजा चालीस, चार केरी पंद्रह, एक सौ नब्बे आ गया यहाँ पे ज़ीरो, और ये आपका सत्रह आ गया दोस्तों, एक केरी चला गया, पाँच सौ सत्रह आ गया। ओके, एस पंद्रह बराबर। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप लिखेंगे लास्ट में कि A.P. के पंद्रह पदों का योग कितना प्राप्त हुआ, पाँच सौ सत्तर है। नीचे कमेंट कर बताएं। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, धन्यवाद।